जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, welcome to exam Soch पर। फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं लूसेंट विज्ञान के टॉप 150 प्रश्न जो आपके हर एक एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो बहुत ही शानदार होगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, लेंस की क्षमता किसमें मापी जाती है? डायोप्टर में मापी जाती है लेंस की क्षमता। अगला क्वेश्चन है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर होती है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत का सबसे अच्छा चालक क्या है? चांदी होता है विद्युत का सबसे अच्छा चालक। अगला क्वेश्चन है, रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने रुधिर वर्ग की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। रक्त का पीएच मान 7.4 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है मानव शरीर का रक्त bank. Next question, gun metal किसका मिश्र धातु होता है? तांबा, जिंक और टिन का मिश्र धातु होता है गन मेटल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के दांत कितनी प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं मनुष्य के दांत, चार प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है? तंत्रिका कोशिका मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है, तंत्रिका कोशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीसी एवं डब्ल्यूबीसी का अनुपात कितना होता है? 600 अनुपात एक होता है। आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात 600 अनुपात एक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन कौन सा है? तो विटामिन के होता है जो कि रक्त का थक्का बनाने में हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? फंक ने की थी विटामिन की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन, वसा या कार्बनिक घोलकों में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो विटामिन ए, डी, ई, के ये घुलनशील विटामिन होते हैं वसा और कार्बनिक घोलकों में। ए, डी, ई, के विटामिन वसा और कार्बनिक घोलकों में घुलनशील होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन के की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? रक्त का थक्का ना बनना, ये विटामिन की कमी के की कमी से होने वाला रोग है, रक्त का थक्का ना बनना। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत यानी कि लीवर मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को क्या कहते हैं? सिरा कहा जाता है, वेन्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? एड्रीनेलिन होता है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाला हार्मोन एड्रीनेलिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मस्तिष्क के कार्य का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ईईजी का प्रयोग किया जाता है। मस्तिष्क के कार्य का पता लगाने के लिए ईईजी का पता प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपीज हड्डी जो कि कान में होती है, यह शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेटनस रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। टेटनस रोग से तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इटाई इटाई नामक रोग किस तत्व के कारण होता है? कैडमियम के कारण होता है। इटाई इटाई रोग कैडमियम के कारण होता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आरबीसी का निर्माण किसमें होता है? अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में होता है। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइंस्टाइन का द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण क्या है? E बराबर एम सी स्क्वायर, ये आइंस्टाइन का द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण है, E बराबर M C square. Next question है एसआई पद्धति में मूल मात्रक कितने हैं? कुल सात मूल मात्रक हैं एसआई पद्धति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसआई पद्धति में समतल कोण का मूल मात्रक क्या है? रेडियन होता है। समतल कोण का मूल मात्रक रेडियन होता है। अगला क्वेश्चन है एसआई पद्धति में आवृत्ति का नया मात्रक क्या है? हर्ट्ज होता है। आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एचएसआई पद्धति में विद्युत धारा का मूल मात्रक क्या है? तो विद्युत धारा का मूल मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। आप सभी को पता होगा विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के तुल्य होता है? 9.46 point four six into ten to the power five metre या फिर nine point four six into ten to the power two kilometre होता है एक प्रकाश वर्ष बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? पारसेक होती है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पारसेक होती है। अगला क्वेश्चन है एक पारसेक कितने प्रकाश वर्ष के तुल्य होता है? 3.26 प्रकाश वर्ष के तुल्य होता है एक पारसेक। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक न्यूटन कितने डाइन के तुल्य होता है? 10 डाइन के बराबर होता है एक न्यूटन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्य का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? जूल होता है। कार्य का एसआई पद्धति में मात्रक जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक एंगस्ट्रॉन कितने मीटर के तुल्य होता है? 10 मीटर के बराबर होता है। एक एंगस्ट्रॉन 10 मीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्योति तीव्रता मापने का यंत्र कौन सा है? फोटोमीटर है, जिससे ज्योति तीव्रता को मापा जाता है फोटोमीटर की हेल्प से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अश्व शक्ति कितने वाट के समतुल्य होती है? 746 वाट के बराबर होती है एक अश्व शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान कितना होता है? 9.8 मीटर सेकंड होता है। गुरुत्वीय त्वरण जी का मान 9.8 मीटर सेकंड होता है। अगला क्वेश्चन है, निर्वात में किसी भी ऊंचाई से गिरने वाले पिंडों की चाल किस पर निर्भर करती है? तो उसके द्रव्यमान पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिंड एक समान वेग से गतिमान है तो उसमें त्वरण कितना होगा? त्वरण शून्य होता होगा। अगर पिंड एक समान वेग से गतिमान है तो उसमें त्वरण शून्य होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल के कण किस कारण झड़कर गिर जाते हैं? जड़त्व के कारण गिर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई वस्तु विरामावस्था में हो तो उसका वेग कितना होगा? तो उसका वेग शून्य होता है। अगर कोई वस्तु विरामावस्था में है तो उसका वेग शून्य होता है। अगला क्वेश्चन है, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना किस नियम का उदाहरण है? न्यूटन के तृतीय नियम का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रॉकेट को उड़ाने में कौन सा नियम सहायक है? तो न्यूटन का तृतीय नियम लागू होता है रॉकेट को उड़ाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवेग का मात्रक क्या होता है? न्यूटन सेकंड होता है आवेग का मात्रक, न्यूटन सेकंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल होता है ऊर्जा का एसआई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांध बनाकर इकट्ठा किए गए पानी की ऊर्जा किस प्रकार की ऊर्जा का उदाहरण है? स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, यह नियम किसका है? ऊर्जा संरक्षण का नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव्यमान की वो अवस्था जिसमें पदार्थ के परमाणु उच्च ताप पर आयनित अवस्था में होते हैं, कौन सी अवस्था है? प्लाज्मा की अवस्था है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन, बल का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है बल का एसआई पद्धति में मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जूल कितने अर्घ के तुल्य होता है? 107 अर्घ के बराबर होता है एक जूल। अगला क्वेश्चन है, वेग का एसआई मात्रक क्या होता है? मीटर सेकंड होता है वेग का एसआई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? त्वरण कहा जाता है। किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिकी का पिता किसे कहा जाता है? न्यूटन को कहा जाता है भौतिकी का पिता। अगला क्वेश्चन है, बल किसका गुणनफल है? द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है बल। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया का होना किसका नियम है? न्यूटन के तृतीय नियम का नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा किस प्रकार की राशि है? तो ऊर्जा एक अदिश राशि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एम द्रव्यमान की वस्तु बी वेग से चल रही हो तो गतिज ऊर्जा कितनी होगी? के ई बराबर one upon two M B होती है गतिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? शक्ति कहा जाता है कार्य करने की दर को। अगला क्वेश्चन, शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? वाट होता है शक्ति का एसआई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अश्व शक्ति कितने वाट के तुल्य होता है? 746 वाट के बराबर होती है एक अश्व शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो आकर्षण बल क्या है जिससे पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है? गुरुत्व है, गुरुत्वाकर्षण है जिसके मदद से पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी का मान सबसे अधिक कहाँ पर होता है? ध्रुवों पर होता है जी का मान सबसे अधिक ध्रुवों पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी का मान सबसे कम कहाँ पर होता है? विषुवत रेखा पर होता है सबसे कम जी एस जी का मान।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, ग्रहों की गति से संबंधित नियम किस वैज्ञानिक ने दिए थे? केपलर ने दिए थे। ग्रहों से संबंधित गति के नियम केपलर ने दिए थे। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के नियम का प्रतिपादन किसने किया? न्यूटन ने किया था। गुरुत्वाकर्षण के नियम का प्रतिपादन न्यूटन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ने पर जी के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जी का मान कम हो जाता है पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की घूर्णन गति घटने पर जी के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है? जी का मान बढ़ जाता है पृथ्वी की घूर्णन गति घटने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार कैसा प्रतीत होता है? बढ़ा हुआ प्रतीत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार कैसा प्रतीत होता है? घटा हुआ प्रतीत होता है। अगला क्वेश्चन है, जब लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर या नीचे गति करती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार में क्या परिवर्तन होता है? तो कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, पिंड में पिंड में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि नीचे उतरते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो वो मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है। ऐसी स्थिति में लिफ्ट में स्थित पिंड का भार कितना होता है? तो ऐसी स्थिति में लिफ्ट में स्थित पिंड का भार शून्य होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूस्थितिक उपग्रह पृथ्वी तल से लगभग कितनी ऊंचाई पर रहकर पृथ्वी का परिक्रमण करता है? छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर होते हैं। भूस्थितिक उपग्रह छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान कितना है? तो 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय दाब को किस यंत्र से मापते हैं? बैरोमीटर की हेल्प से वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि अचानक बैरोमीटर का पाठ्यांक गिर जाता है तो ये किसको संकेत देता है? आंधी आने की संभावना होती है यदि बैरोमीटर का पाठ्यांक अचानक गिर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे गिरता है तो क्या संभावना होगी? वर्षा होने की संभावना होती है यदि बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे गिरता है। अगला क्वेश्चन, यदि बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है तो क्या संभावना होगी? दिन साफ रहने की संभावना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? बार होता है वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही रिसने का क्या कारण होता है? क्योंकि वायुमंडलीय दाब की कमी हो जाती है वायुयान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र में तैरते समय हिमशैल का कितना भाग जल के ऊपर रहता है? तो एक बटे नौ भाग जल के ऊपर रहता है। हिमशैल का लगभग एक बटे नौ भाग जल के ऊपर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपेक्षिक घनत्व को किससे मापा जाता है? हाइड्रोमीटर से मापा जाता है आपेक्षिक घनत्व को।
अगला क्वेश्चन है, जब बर्फ का टुकड़ा पानी पर तैरता है तो उसका कितना भाग पानी से ऊपर रहता है? तो कुल आयतन का एक बटे दसवां भाग पानी से ऊपर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन पर मीटर होता है। पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक न्यूटन पर मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे की सुई पानी की सतह पर क्यों तैरती है? पृष्ठ तनाव के कारण लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, पृष्ठ तनाव के कारण। अगला क्वेश्चन है, ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता पर क्या प्रभाव पड़ता है? श्यानता घट जाती है। ताप ताप बढ़ने पर द्रवों की श्यानता घट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज या प्रति सेकंड होता है आवृत्ति का एसआई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी लोलक की लंबाई बढ़ाकर चार गुनी कर दी जाए तो लोलक का आवर्तकाल कितना हो जाएगा? दो गुना हो जाता है लोलक का आवर्तकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी उपग्रह के अंदर लोलक का दोलन कितना होता है? शून्य होता है। किसी उपग्रह के अंदर लोलक का दोलन शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस तरंगों के उपयोग से सूक्ष्म जीवों को नष्ट किया जाता है? पराश्रव्य तरंगों के उपयोग से सूक्ष्म जीवों को नष्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विधि से समुद्र में डूबी हुई किसी वस्तु का पता लगाया जाता है? सोनार की मदद से समुद्र में डूबी हुई किसी वस्तु का पता लगाया जाता है, सोनार की मदद से। अगला क्वेश्चन, ध्वनि के नाम से पुकारी जाने वाली यांत्रिक तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगों को क्या कहते हैं? अपश्रव्य तरंगे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की तरंगों को क्या कहते हैं? पराश्रव्य तरंगे कहा जाता है। बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की तरंगों को पराश्रव्य तरंगे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की चाल सबसे अधिक किसमें होती है? ठोस में होती है। ध्वनि की चाल सबसे अधिक ठोस में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की तीव्रता किस यंत्र से मापते हैं? ऑडियोमीटर से मापते हैं। ऑडियोमीटर की हेल्प से ध्वनि की तीव्रता मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्फ को पिघलने से रोकने के लिए क्या मिलाते हैं? नमक मिलाया जाता है। बर्फ को पिघलने से रोकने के लिए उसमें नमक मिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने डिग्री सेल्सियस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो फोर डिग्री सेल्सियस तापमान पर जल का घनत्व सबसे अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे कान कितने हर्ट्ज तक की न्यूनतम आवृत्ति को सुन सकते हैं? तो बीस हर्ट्ज तक की न्यूनतम आवृत्ति को हमारे कान सुन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। आपेक्षित, आपेक्षिक आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तापमान पर फ़ारेनहाइट पैमाना और सेल्सियस बराबर होता है? 40 डिग्री सेल्सियस पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाशिक तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर प्रकाशिक तंतु कार्य करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? आठ मिनट उन्नीस सेकंड का समय लगता है प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक आने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? लाल, हरा और नीला ये प्राथमिक रंग होते हैं। अगला क्वेश्चन, मनुष्य की आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? रेटिना पर बनता है वस्तु का प्रतिबिंब, रेटिना पर बनता है। अगला क्वेश्चन है, मानव नेत्र की रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक व उल्टा होता है। मानव नेत्र की रेटिना पर बना प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सिद्धांत पर ऑप्टिकल फाइबर काम करता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है ऑप्टिकल फाइबर, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत धारा का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। विद्युत धारा का एसआई पद्धति में मात्रक एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। वोल्ट मीटर का प्रयोग परिपथ में किसे मापने के लिए किया जाता है? विभवांतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। प्रोटीन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने किया था प्रोटीन की खोज, रदरफोर्ड ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? 120 दिन होता है आरबीसी का जीवन काल। अगला क्वेश्चन है, रक्त का थक्का बनाने के लिए अनिवार्य प्रोटीन कौन सी है? फाइब्रिनोजन प्रोटीन होती है जो रक्त का थक्का बनाने में हेल्प करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूत्र का रंग हल्का पीला किस वर्णक के कारण होता है? यूरोक्रोम वर्णक के कारण मूत्र का रंग हल्का पीला होता है। वृक्क में बनने वाली पथरी किसकी बनी होती है? कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है पथरी। जो वृक्क में पथरी बनती है वो कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। उष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन है? चांदी उष्मा का सबसे अच्छा चालक होता है। कौन सा द्रव्य उष्मा का सबसे अच्छा चालक होता है? पारा उष्मा का सबसे अच्छा चालक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? 6000 केल्विन होता है। सूर्य की सतह का तापमान 6000 केल्विन होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश किस प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ तरंग होती है प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? 1.28 सेकंड का समय लगता है। चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश को पृथ्वी में आ, पृथ्वी तक आने में 1.28 सेकंड का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई व्यक्ति अपने से बड़ा प्रतिबिंब किस दर्पण में देख सकता है? अवतल दर्पण में देख सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार व बसों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़कों पर लगे लैंपों में किस दर्पण का प्रयोग होता है? उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, जो वस्तुएं सभी रंगों को परावर्तित कर देती हैं उनका रंग कैसा होता है? तो उनका रंग श्वेत होता है, सफ़ेद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंद्रधनुष में कौन सा रंग नहीं दिखाई देता है? काला रंग है जो इंद्रधनुष में नहीं दिखाई देता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति की आंख में प्रतिबिंब कहां पर बनता है? रेटिना से पहले बनता है। जिस व्यक्ति को निकट दृष्टि दोष होता है उस, उस व्यक्ति की आंख का प्रतिबिंब रेटिना से पहले बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, धूप के चश्मे कितनी क्षमता के होते हैं? दस डायोप्टर की क्षमता के होते हैं धूप, धूप के चश्मे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने किया था दूरबीन का आविष्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुष्क सेल किसका बना होता है? जस्ते का बना होता है। शुष्क सेल जस्ते का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा कैसी राशि है? तो विद्युत धारा एक अदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोध का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? ओम होता है। प्रतिरोध का एसआई पद्धति में मात्रक ओम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आमीटर को सदैव किस क्रम में लगाया जाता है? श्रेणी क्रम में लगाया जाता है आमीटर को। अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी जल या फिर ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त का रंग लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग लाल होता है। अगला क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होने पर कौन सा रोग हो जाता है? रक्त क्षीणता यानी कि एनीमिया हो जाता है हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस रक्त समूह को सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं? ओ रक्त समूह को सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं, यानी कि जिस व्यक्ति के ओ ब्लड ग्रुप है वो सभी को अपना ब्लड दान कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस रक्त समूह को सर्वग्राही रक्त समूह कहते हैं? ए बी रक्त समूह को सर्वग्राही रक्त समूह कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी प्रोटीन में कौन सा तत्व पाया जाता है? नाइट्रोजन पाया जाता है सभी प्रोटीन्स में। अगला क्वेश्चन है, बच्चों में प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? क्वाशियोरकर रोग हो जाता है बच्चों में प्रोटीन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस रोग में बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं? मरास्मस रोग में बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो विटामिन बी और सी जल में घुलनशील होते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? विटामिन बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है। Next question, vitamin B seven का रासायनिक नाम क्या है? बायोटिन होता है विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम क्या होता है? साइनोकोबालामिन विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्सीफेरॉल होता है विटामिन डी का रासायनिक नाम।
अगला क्वेश्चन है, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? फिलोक्विनोन होता है विटामिन के का रासायनिक नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त किस अंग के द्वारा स्रावित होता है? यकृत के द्वारा पित्त स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को क्या कहते हैं? धमनी कहा जाता है, आर्टरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्तदाब मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। रक्तदाब मापने वाले यंत्र को स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? 1400 ग्राम, लगभग 1400 ग्राम होता है मनुष्य के मस्तिष्क का वजन। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Telegram Channel को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।